आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
ये क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि हम लोग एक एक्सेलरोमीटर का कंस्ट्रक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। एक्सेलरोमीटर क्या है? Acceleration of a acceleration measure करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट है एक्सेलरोमीटर। ओके, या हम लोग बोल रहे हैं कि हम लोग को ये बना सकते हैं कैसे, एक ट्यूब से, एक ट्यूब से which is, which is, which is क्या है, मेड, uh, ऐसे बेंड ट्यूब में हम लोग क्या किया, एक अगर लिक्विड uh, भर दिया तो, तो हम लोग को एक्सेलरोमीटर जैसे इसको यूज़ कर सकते हैं, ये बोल रहे हैं। ओके, जब हम लोग एक्सेलरेट करते हैं, ये बोल रहे हैं कि एक्सेलरेट करने समय क्या होगा कि लेफ्ट आर्म में जो लिक्विड है उसका हाइट h1 हो जाएगा एंड राइट आर्म में जो लिक्विड है उसका हाइट क्या हो जाएगा, h2 हो जाएगा। तो हम लोग को बोल रहे हैं कि acceleration h1 and h2, जब हम लोग मोशन कर रहा था तब लेफ्ट आर्म का h1 हो गया, राइट आर्म का क्या हो गया, h2 हो गया। तो हम लोग को पूछ रहे हैं कि एक्सेलरेशन क्या होगा h1 एंड h2 का टर्म्स में, ये हम लोग को पूछ रहे हैं। ओके, इतना हम लोग को पता है कि जब एक्सेलरेशन का ऑपोजिट डायरेक्शन में, एक्सेलरेशन का ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या होगा, प्रेशर ज़्यादा होगा। एक्सेलरेशन तो हम लोग को पता है कि एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में हो रहे है क्योंकि इधर हाइट कम है, इधर हाइट ज़्यादा है। ओके, तो एक्सेलरेशन में ऑपोजिट साइड में प्रेशर ज़्यादा होगा, देयरफॉर इधर प्रेशर ज़्यादा होगा, देयरफॉर इधर हाइट ज़्यादा होगा। इतना हम लोग को पता है। और हम लोग को ये भी पता है कि अगर हम लोग ऐसे एक्सेलरेट कर रहे हैं, देयरफॉर अगर हम लोग ऐसे, ये जो है, अ, मतलब हाइट, ये h1 हाइट है और ये ये h2 हाइट है। ओके, इसके बीच जो एंगल है थीटा, इसके एंगल है, इसके बीच का जो एंगल है थीटा, या that is the change in height का जो एंगल हम लोग अगर बनाएगा theta, this is nothing but h one minus, this is nothing but h two minus h one है ये। ओके, ये जो एंगल हम लोग अगर बनाएगा दैट इज मोशन के टाइम जो चेंज इन लिक्विड लेवल्स होते हैं उसका अगर ऐसे एक ट्रायंगल बन के एंगुलर अगर बनाएगा तो हम लोग को पता है कि tan थीटा का इक्वेशन क्या है, tan theta is equal to acceleration A divided by G. We know this relation, tan theta is equal to A divided by G. तो फॉर इधर अगर हम लोग tan थीटा का बोल रहे हैं तो tan theta is nothing but opposite edge divided by adjacent edge, that is h2 minus h1 divided by adjacent हम लोग अगर लेते हैं A B C.
It is equal to A B plus B C is equal to A by G हम लोग को पता है। ओके ए बी और बी सी क्या है? ये कैलकुलेट करने के लिए हम लोग देखते हैं, इधर हम लोग को पाई बाई फोर क्यों दिया है? पाई बाई फोर इसलिए दिया है कि इधर हम लोग अगर tan ले रहे तो we know that tan pi by four is equal to tan pi by four is equal to H one divided by A B okay therefore इधर से हम लोग को मिल जाएगा A B is equal to A B is equal to tan pi by four is equal to one it is equal to H one divide by one is equal to H one similarly हम लोग को बी सी मिल जाएगा B C is equal to H two since वहाँ भी pi by 4 angle है therefore tan pi by 4 is equal to 1 is equal to h2 divided by BC therefore h2 is equal to BC ये हम लोग पुट करेंगे इधर, ये वैल्यूज़ ये दोनों वैल्यूज़ हम लोग पुट करते हैं इधर तो हम लोग को मिलेगा a divided by g is equal to h2 minus h1 divided by ab is equal to h1 bc is equal to h2 okay ये हम लोग को मिल गया। Therefore a हम लोग को बोल सकते हैं कि acceleration a is equal to nothing but g into change in length h h two minus h one divided by h one plus h two okay ये हम लोग को पूछा था एक्सेलरेशन का वैल्यू कितना होगा? Acceleration a is equal to g into h two minus h one divided by h one plus h two.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।